नमस्कार, मेरा नाम है शिवम और आप देखना शुरू कर चुके हैं Skm Yoga. पिछले कुछ दिनों से हम लोग अनवरत गीता जी के अध्ययन को जारी रखे हुए हैं और इसी क्रम में बढ़ते हुए आज हम लोग पहुँच चुके हैं अपने इकतालीसवें श्लोक तक। प्रथम अध्याय चल रहा है। प्रथम अध्याय के चालीस श्लोकों तक की वार्ता पूर्ण हो चुकी है। धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र से शुरुआत होने वाली बात चालीस श्लोकों के माध्यम से अभी तक पहुँच चुकी है आपके धर्मे नष्टे कुलम स्थिति तक। कहने का तात्पर्य ये है कि अब हम आज से इकतालीसवें श्लोक की शुरुआत करने जा रहे हैं। इकतालीसवें श्लोक में अर्जुन का जो विषाद है, अर्जुन का जो कष्ट है अपने चाहने वालों को देखने के उपरांत, वो बाखूबी झलकता है। क्या कहते हैं अर्जुन? अर्जुन कहते हैं कि अधर्मा विभावात कृष्ण प्रदुष्यन्ति कुलस्त्रयः, स्त्रीषु दृष्टासु वार्ष्णेय जायते वर्ण संग्रह। इसका वर्ण संकर का मतलब हो गया कि उनका वर्ण अलग हो जाता है। देखिए, जातियाँ और वर्ण ये दो अलग अलग शब्द हैं। तो वर्ण संकर होने का मतलब क्या है? मतलब दो व्यवस्थाओं में एक अर्जुन ये कहना चाहते हैं कि जब भी ऐसा होता है कि जब पाप अधिक हो जाता है परिवार के पुरुषों का खास करके, तो स्त्रियाँ अत्यंत दूषित हो जाती हैं। इससे क्या तात्पर्य है? देखिए, ऐसा नहीं है, मैं बहुत सारे पत्र अंक पढ़ता रहता हूँ, देखता हूँ, तो उसमें क्या है, स्त्रियों को दिखाते हैं कि मैत्रेयी संहिता कहती है कि स्त्रियों की दशा ठीक नहीं है, और क्या कहते हैं, गार्गी संहिता कहती है। लेकिन जब आप श्लोकों को आगे पीछे के श्लोकों को छोड़ दीजिए और सिर्फ एक श्लोक को पढ़िए तो आपको ऐसा प्रतीत होगा कि ये क्या है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये है धर्म और हिंसा को लेके कि अहिंसा परमो धर्म, ये शब्द जो है वो अहिंसा के एवज में लाया जाता है। ऐसे ही इसी अगर सूत्र को आगे बढ़ाया जाए तो हम देखते हैं धर्म हिंसा तथा वचा भी है इसी श्लोक के अंतर्गत। तात्पर्य ये है कि मैत्रेयी संहिता जिसमें ये कहा गया है कि स्त्रियों की दशा उत्तम नहीं थी वैदिक काल में, उस उन वक्ताओं को ये बात ध्यान से देखना चाहिए कि वो जिस किताब को पढ़ रहे हैं वो किसी मैत्रेयी और किसी उसी नाम से एक एक स्त्री भी हुई है मैत्री नाम की, गार्गी, घोषा, अपाला और भी बहुत सारी स्त्रियाँ जो है वो इस पूरे वेद और वैदिक और उत्तर वैदिक कालों में होती चली आई हैं। तो ऐसी ही बात को ये कहना चाह रहे हैं कि हे कृष्ण, अधर्म अभिभावत कृष्ण माना अधर्म, अधर्म की बहुत ज्यादा जब व्यवस्था बढ़ जाती है तो स्त्रियाँ अत्यंत दूषित हो जाती हैं और स्त्रियों के दूषित होने से वर्ण संकर पुत्र उत्पन्न होता है। यहाँ पे कृष्ण के लिए वार्ष्णेय शब्द भी आया है। वार्ष्णेय का मतलब हुआ वृषिण कुल में जो थे वो कृष्ण भगवान जन्मे थे, तो उनके उन्हीं के नाम से उनका नाम वार्ष्णेय था। अब वार्ष्णेय के आधार पे अगर देखा जाए तो क्या कहना चाह रहे हैं वो कि वर्ण संकर पैदा होगा, धर्म, मतलब कि, किस विषय की ये बात हो रही है? ये बात हो रही है अर्जुन के द्वारा अपने सगे संबंधियों, अपने परिवार के स्नेही जनों को ना मारे जाने के कारण से। क्योंकि यदि ऐसा होता था पहले के जमाने में कि जब अगर मान लीजिए परिवार समाप्त हो जाए, सब कोई मर जाए, तो फिर इससे क्या होगा, फिर स्त्रियाँ किसी ना किसी के द्वारा हरण हरण कर ली जाएँगी। और ये तो यहाँ पे तो पूरा का पूरा इनका कुनबा है, यानी पूरा का पूरा, जैसे आप एक बात समझिए, जैसे ब्राह्मणों में देखिए एक कुल है तिवारियों का, एक कुल है पांडे का, एक कुल है कुल है मिश्रा का, एक कुल है शुक्ला का, इस तरीके से कुल मिला के जाति बनती है। ऐसे ही अगर देखा जाए तो इसी अगर मान लीजिए कोई एक कुल जो है, एक कबीला जो है, फॉर एग्ज़ाम्पल मान लीजिए अगर एक कबीला मान लीजिए पांडे कबीला है और वो युद्ध शुरू कर देता है, है ना, तो जब ये युद्ध शुरू करता है तो कालांतर में निसंदेह अगर उसका पूरा का पूरा कबीला समाप्त हो जाएगा तो निसंदेह फिर चीजें जो है वो, वो उस हिसाब से नहीं जनरेट होंगी और फिर उस कबीले की जो महिलाएँ हैं वो किसी अन्य से विवाह के लिए तत्पर हो जाएँगी। तो ये समस्त प्रक्रिया जो है वो क्या, वो किस व्यवस्था क्रम के तहत आती है? वो व्यवस्था आती है कि आपको अपने धर्म के प्रति अडिग बने रहना है, है ना। और यही बताने के लिए वो ये बताना चाह रहे हैं कि प्रभु अगर अगर ऐसा हुआ कि पाप अधिक बढ़ जाएगा तो हमारा कुल नष्ट हो जाएगा, और कुल नष्ट हो गया तो फिर निसंदेह पाप फैलेगा, और पाप फैलेगा तो वर्ण संकर पैदा होगा, और वर्ण संकर पैदा होने से क्या होता है ये बयालीसवें श्लोक में बताते हैं। संकरो नारक एव कुलज्ञानं कुलस्य च पतन्ति पितरो ह्येषा लुप्त पिंडोदक क्रियायाः, मतलब क्रिया। एक एक बात समझिए, भारतीय सनातन धर्म में पिंड क्रिया जो होती है, पिंडदान जिसको बोलते हैं, वो व्यवस्था चलती चली आती है। तो अर्जुन कहते हैं कि हे प्रभु, अगर वर्ण संकर जो है, संकरो नरकाय व कुल ज्ञाना कुलस्य च, वर्ण संकर कुलघातियों को और कुल को नरक में ले जाने के लिए हो जाता है, ठीक है। और जो जो पिंड प्रक्रिया होती है जिससे अपने पूर्वजों को, अपने पुरोधाओं को पिंडदान जो दिया जाता है, उससे हमारे पितर जो है वो पतंती पितरों, इससे क्या होगा, पितरों का ह्रास होगा, पितर जो है वो हमारे उनका उनका लेवल जो है वो डाउन हो जाएगा, क्योंकि वो फिर स्वीकार नहीं करेंगे। जो पितर होते हैं वो अपने ही अपने ही कुल, अपने ही बच्चों से, अपने ही नाती पोतों से स्वीकार करते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में अगर अगर वर्ण संकर उत्पन्न हुआ तो हमारे पितरों का नाश हो जाएगा। यानी ये बार बार बताने की कोशिश कर रहे हैं अर्जुन कि आप देखिए, हमें इस युद्ध को नहीं करना है किसी भी कंडीशन में, कभी धर्म का हवाला देके, कभी पाप का हवाला देके, कभी पितरों का हवाला देके, यानी सारी बातों को बता के कोशिश कर रहे हैं अर्जुन कि मैं ये युद्ध ना करूँ। अब इसी तरीके से तीसरे इसमें तिरालीसवें श्लोक में आता है, फोर्टी थ्री, फोर्टी थर्ड श्लोक में, दोषै रते कुलाज्ञाना वर्ण संकर कारक है उत्सादंते जाति धर्मा कुल धर्माश्च शाश्वतः। यानी कि दोष रते कुलज्ञाना, यानी इन वर्ण संकर जो लोग हैं, इन वर्ण संकरों से, दोषों से कुल घातियों के सनातन कुल धर्म का और जाति धर्म का ह्रास हो जाएगा, है ना। उत्सादंते जाति धर्मा कुल धर्माश्च शाश्वतः। जाति धर्म क्या है और कुल धर्म क्या है? मैंने आपको बताया कि जाति हो गई ब्राह्मण और कुल हो गया आपका कबीला। किस कबीले से हैं आप, किस गोत्र से हैं आप, किस कुल के हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे पांडे, तिवारी शुक्ला द्विवेदी, त्रिवेदी, बहुत सारे कुल होते हैं। तो इन सारे इन कुलों को मिला के बनती है एक जाति जिसका नाम होता है ब्राह्मण। तो वो ये बता रहे हैं कि हम लोग क्षत्रिय जाति से भी बाहर हो जाएँगे, क्षत्रिय जाति के धर्मों के, क्षत्रिय जाति धर्म के अनुसार भी हम नहीं रहेंगे और हमारे कुल का तो नाश होगा ही होगा। तो ये कंडीशन आप हमें इस कंडीशन से हमें बताइए। फोर्टी फोर्थ श्लोक जो है वो भी इसी तरीके का है। उत्सन कुल धर्माणाम मनुष्याणाम जनार्दन नरके नीतम वासो भवती भवतिन शुश्रुम, है ना? मतलब उत्सन कुल धर्माणा मनुष्याणाम जनार्दन, मतलब हे जनार्दन, जिनका कुल धर्म भी नष्ट हो जाए ऐसे मनुष्यों का अनिश्चित काल तक नरक में वास होता है। और ऐसा भवातियत सुश्रुम, यानी मैं मैं यही सुनते आया हूँ कि ऐसे लोग जो होते हैं वो अनिश्चित काल तक नरक का वास झेलते हैं। और यदि आप हमें नरक से बचाना चाहते हैं, कहने का तात्पर्य मैं आपको बता रहा हूँ ना कि इन सारे श्लोकों में अर्जुन सिर्फ एक बात कहना चाहते हैं और वो क्लियर है उनका कि मुझे आप उस व्यवस्थाओं से निकालिए जिस व्यवस्थाओं के कारण से इस युद्ध की तरफ हम लोग जा रहे हैं। परंतु वास्तविकता आपको पता है 18 आगे आने वाले अध्यायों में किस प्रकार से युद्ध का विषाद वर्णन हुआ। क्योंकि ये ये जो पाठ है इसका नाम ही है अर्जुन विषाद योग, है ना। अर्जुन एक विशेष विशिष्ट योग कंडीशन में है। देखिए योग को लेके बहुत सारे पुस्तकों में एक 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 किताब है दत्तात्रेय संहिता, ऐसी और भी बहुत सारी किताबें हैं जहाँ पे आप देखेंगे कि योग को लेके बहुत खंडों में विभाजित किया गया है। तो ये एक कंडीशन है जहाँ पे अर्जुन का जो संयोग है, जो योग है, वो विषाद युक्त है, वो कष्ट युक्त है। हालाँकि शुरुआत से लेके तीस श्लोक तक तो अर्जुन को बहुत ज्यादा परेशानी नहीं है, लेकिन उसके बाद अट्ठाईसवें तीसवें श्लोक के बाद से धीरे धीरे इनके परेशानी इनकी परेशानी जो है वो शुरू हो जाती है और ये चलती है सैंतालीसवें श्लोक तक। क्या कहते हैं कि मुझे नरक में नहीं रहना और यदि नरक का वास प्राप्त करना है तो हे जनार्दन, आप हमारी जनार्दन मतलब आप जो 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 रक्षा करने वाला है, है ना, जो जनता की रक्षा के लिए उपयोगी है, जो जो जनता का है, तो यानी हे जनार्दन। देखिए अर्जुन के द्वारा लिए जाने वाले समस्त नामों में बड़ा एक भाव दिखेगा। हर जगह पे वो कृष्ण के उन्हीं नामों का नाम अवलोकन करते हैं जिन नामों से कृष्ण जो है उस भाव को समझ पाए। क्योंकि भगवान श्री कृष्ण को यदि हर जगह भगवान श्री कृष्ण या कृष्ण बुलाया जाता तो वो उस भाव को प्रदर्शित नहीं कर पाता। अर्जुन शब्दों के साथ भी दिखा रहे हैं कि वो विद्वता की श्रेणी में आते हैं, प्राकांडिता की श्रेणी में आते हैं, और विषाद योग नाम के अध्याय से ये भी तय होता है कि कहीं ना कहीं अर्जुन के अंदर वो वो मानवीयता है। मानवीयता के बिना इस समस्त संसार में कोई भी व्यक्ति अपने धर्म की परायणता को सिद्ध कर पाए यह संभव नहीं है। योग शास्त्र भी इन्हीं सारी बातों का समन्वयन करता है। आगे आने वाले लंबे दिनों में हम लोग इन सारी बातों को समझेंगे।
पैतालीसवां श्लोक क्या कहता है? पैतालीसवां श्लोक कहता है, अहो बात, अहो बत मत पापम कर्तुम व्यवस्थिता वयम याद्राज्य सुख लोभे न हंतु स्वजन मुद्दता। यानी मतलब हे सो हा शोक, अरे अहो मतलब ओहो बहुत बहुत कष्ट है, हम लोग बुद्धिमान होकर भी महान पाप करने को तैयार हो गए हैं, है ना। देखिए प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस चल रहा है यहाँ पे, यानी we are ready for fight, है ना। हम लोग कैसे कैसे मूर्ख व्यक्ति हैं। ये ये एक होता है ना कि अलास, हा मैं युद्ध करने के लिए तैयार हो गए, वो भी राज्य के लिए, सुख के लिए, और सिर्फ इतनी छोटी सी बातों के लिए हम लोग जो है वो अपने अपने स्नेही जनों को मारने वाले हैं, है ना। स्वजन मुद्दता, अपने हंतु स्वजन मुद्दता, अपने स्नेही जनों को मारने वाले हैं। यद्रा राज्य सुख लोभे न, यानी सिर्फ राज और सुख के लोभ के लिए हम अपने स्वजनों को मारने के लिए तैयार हो गए। हाँ हाँ, नहीं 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 नहीं, मतलब यहाँ पे मैं बता ना, भगवान श्री कृष्ण के ऊपर अपने हर तरीके से वो प्रभाव डालने की कोशिश कर रहे हैं कि प्रभु ये युद्ध मुझे नहीं करना है, मुझे बहुत कष्ट हो रहा है, मुझे राज्य नहीं चाहिए। संतोषी सदा सुखी, एक कहानी हमेशा से सुनते आए हम लोग कि संतोष करने वाला व्यक्ति हमेशा से आ, सुखी होता है। योग शास्त्रों में, अष्टांग योग में जब आप देखेंगे तो यम नियम में आता है शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान। तो संतोष जो शब्द है वो कहीं ना कहीं संतोष यहाँ पे दिख रहा है, और अर्जुन जैसे व्यक्तित्व के संतोष के कारण ही तो ही तो योग का योग शास्त्रों का निर्धारण हो पाता है। जब आप संतोष होते हैं, संतोषी होते हैं, तो आपके संतोष के कारण ईश्वर को भी आपको ज्ञान देने के लिए आना पड़ता है, और ये बात यहाँ पे दिखेगी। लेकिन एक बात हमें और समझना है, वो ये है कि जब भी संतोष को हम करीब से देखते हैं, जब भी हम संतोष को जानने की कोशिश करते हैं, तो हम हमेशा द्वैधी भाव में पड़े रहते हैं। जीवन का ये बड़ा आ, आ, सत्य है, दार्शनिक भाव है यहाँ पे कि संतोष, जैसे एक गिलास है तो गिलास में अगर पानी भरा हुआ हो तो आप निर्भर करता है कि आप किस कंडीशन में देख रहे हैं। अगर आप बहुत संतोषी हैं और आपको प्यास लगी हुई है तो वो गिलास आपको निसंदेह आधी खाली दिखेगी। यदि आप संतोषी नहीं हैं और उसके बाद आपको वो गिलास दी जाती है, आपका पेट भरा हुआ, तो भी वो गिलास आपको खाली ही देखेगी। लेकिन यदि आप, आप संतोषी हैं और आपका पेट भरा हुआ है तो आपको गिलास वो आधी भरी दिखेगी, है ना। और वो कंडीशन है, यदि आप बहुत सकारात्मक सोच रहे हैं तो वो आपको पूरी भरी दिखेगी, आधी हवा से आधी पानी से, मतलब कंडीशन है। आपके संतोष को हमेशा एक फिक्स कंडीशन से होके गुजरना पड़ता है। और जब ये कंडीशनिंग आनी शुरू हो जाती है, उस समय में आपको किसका रुख करना चाहिए? ईश्वर का रुख करना चाहिए, क्योंकि जो ईश्वर निर्धारित करते हैं वो सर्वोत्तम होता है। महाभारत में परम संतोष का प्रदर्शन किया अर्जुन ने अपने इस चौवालीसवें पैंतालीसवें श्लोक से, चालीस से लेके इनफैक्ट पैंतालीस छियालीस सैंतालीस तक में इन्होंने गजब का संतोष दिखाने का प्रयास किया है। अष्टांग योग में भी संतोष आता है। हमें इन दोनों संतोषों को जस्टिफाई करना है और हमें ये जानना है कि आखिर ये संतोष उस संतोष से कितना अलग है, और इन दोनों संतोष की व्यवस्थाओं में आखिर अर्जुन को भगवान संतोष क्यों नहीं करने दे रहे, ये युद्ध करने के लिए क्यों तत्पर कराते हैं। और यही युद्ध जब समाप्त होगा तो इसी संतोष को असंतोष में उत्तेजित करने के कारण ही भगवान भी श्राप झेलने को तैयार है और सहर्ष स्वीकार करते हैं गांधारी के श्राप को। तो हमें इन सारी बातों को अपने गीता अध्ययन के दौरान देखना है। अभी यहाँ पे मैं हाईलाइट करने के तौर पे आपको संतोष नामक शब्द से जो है वो एक मेल भाव करवा दिया हूँ। छियालीसवां श्लोक है, यदि माम प्रतिकारम शास्त्रम शास्त्र पाणयः धार्तराष्ट्र रणे हन्तु स्तन्मे क्षेमतरम भवेत्। मतलब यह है, यदि माम प्रतिकार शास्त्र, यदि मुझे शस्त्र रहित एवं सामना न करने वाले को शस्त्र हाथ में लिए हुए धृतराष्ट्र के पुत्र रण में मार भी डालते तो मैं मरना ज्यादा पसंद करूंगा। धार्तराष्ट्र रणे, है ना, धृतराष्ट्र के जो पुत्र है वो रण में हंतु स्तन में, यानी मुझे मेरा हरण, मुझे मार दे तो क्षेमत्रम भवे, तो मैं ज्यादा जो है वो मेरा कल्याणकारी होगा, है ना। मैं शस्त्र का त्याग कर रहा हूँ और मैं इन शस्त्रों के कारण से युद्ध नहीं करना चाहता हूँ, मुझे ये युद्ध नहीं करना है, क्योंकि गांडीव, मैंने बताया ना कि गांडीव जो इनका धनुष है वो शुरुआत में इनके हाथों से गिर रहा है, और ऐसा अर्जुन ने कहा कि हे श्री कृष्ण, हे योगेश्वर नाथ, ये हाथ से मेरे गांडीव गिर रहा है, मैं नहीं युद्ध कर सकता, यदि मारना है तो ये लोग मुझे मारते, मुझे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं ये युद्ध नहीं करने वाला हूं। और अब तो मैं ऐसे पाप को भोगना, ऐसे ऐसे अपने कष्ट को लाना और तमाम बातों को बताते हुए कहते हैं कि मुझसे ये युद्ध नहीं हो पाएगा। अब जब ये बातों को बोल देते हैं, यानी क्षेमत्रम भवत, यानी अब वो फाइनल सरेंडर कर रहे हैं कि नहीं, अब मैं युद्ध नहीं करूंगा, ये रहा मेरा शस्त्र, मैं त्याग कर रहा हूं और मुझे जिसको मारना है वो मारते, मुझे फर्क नहीं पड़ने वाला है, तो यही मेरे लिए ज्यादा कल्याणकारी होगा। अपने कल्याण की बात को संतोष के ऊपर हावी करके खुद के सेल्फ रिक्रिएशन के तौर पे देखते देखने वाले अर्जुन ऐसी बातों का उत्तर जो है भगवान श्री कृष्ण आगे देना शुरू करेंगे। इन बातों को बताते हुए संजय बोलते हैं, एव मुक्त्वा अर्जुनम संख्ये रथोपस्थ उपविशत विसृज्य ससरम चापम शोक संविघ्न मानसः। यानी संजय बोले कि रणभूमि में शोक से बहुत ज्यादा उद्विग्न मन वाले अर्जुन ये कहते हैं, और ये जो बात ऊपर वाली थी छियालीसवें श्लोक में कि मैं अब त्याग कर रहा हूं, ये बात कह के बाण सहित धनुष को त्याग कर रथ के पिछले वाले भाग में उतर के जाके बैठ जाते हैं। और ये बात संजय बता रहे कि इसको धृतराष्ट्र को विसर्जन, है ना, विसर्जित करते ससरम चापम शोक विघ्न मानसा, यानी मन में अत्यंत शोका शोक युक्त होके वो धनुष और बाण को छोड़ के रथोपस्थ उपविशत, यानी संख्य रथोपस्थ उपविशत, यानी पिछले साइड में जाके बैठ जाते। एवं मुक्त अर्जुन, यानी इस बात को कहते हुए अर्जुन पीछे जाके रथ के बैठ जाते हैं। इस प्रकार से सैतालीसवां अध्याय जो है वो अपनी समाप्ति को प्राप्त करता है। सैतालीसवां श्लोक के, के बाद प्रथम अध्याय अपने समाप्ति को प्राप्त करता है और ये एक अद्भुत माइलस्टोन हमने स्थापित कर लिया है। क्या है इसमें? ओम तत्सदिति श्रीमद् भगवत भगवद गीता सपनिषत् ब्रह्म विद्या योग शास्त्र श्री कृष्ण अर्जुन संवादे अर्जुन विषाद योगे नाम प्रथम अध्याय।
समाप्त। तो ये हमने सफलतापूर्वक ये कार्य कर लिया। अपने सैतालीस श्लोकों का अध्ययन हमने किया। सैतालीस श्लोकों में हमने दो बातें ढूंढ के निकाल ली है, वो है संतोष, तप। दो चीजें तो हमने ढूंढ के निकाल ली है। तप एक तपस्वी है जो जो कृष्ण के रूप में बैठा है, एक संतोषी है जो अर्जुन के रूप में है। लेकिन इस संतोष के भाव को आने के बाद भी विषाद नामक ये पाठ बताया जाता है। ये भी बताया जाता है कि लोग क्या कहते हैं, अपने रक्षण हेतु बुद्धिमत्ता का प्रयोग करना जानते हैं। ये भी बताया जाता है दुर्योधन के द्वारा कि उसमें आचार्य की महत्ता कितनी है। ये भी दिखाया जाता है भीष्म के द्वारा कि चाहे अब वो कितना भी प्रेम करे लेकिन उनका धर्म जो है वो ये कहता है कि वो उस संघ को बजाएँ। उत्साह भी दिखाई देता है कि हर वो युवा व्यक्ति, हर वो नया, जो नया नया युद्ध करने वाला होता है वो थोड़ा उत्साही होता है, लेकिन बाद में उसका उत्साह समाप्त हो जाता है। तो इन सारी बातों को लेके प्रथम अध्याय अपने आप को समेटे हुए है। हालाँकि गीता जी के विषय में बहुत सारे हनुमान दास पोद्दार जी कहा करते थे, गीता प्रेस गोरखपुर के जो प्रमुख रहे हैं, कि जीवन में गीता जी को आप जितनी बार पढ़ेंगे हर बार कुछ ना कुछ नया निकल के आता है। तो मेरे लिए अगर मैं ये अध्ययन कर रहा हूँ तो मेरे अध्ययन के दौरान गीता जी से कुछ बातें निकल के आई हैं। उत्साह है तो संतोष है, तप है तो ईश्वर प्राणिधान है, और कुछ तो है कि क्योंकि श्री कृष्ण को आना पड़ा है आपके पास तो कुछ तो आपके अंदर है ही है। और ये भी है, कुछ तो बात जरूर है ऐसी हस्तियों में कि कृष्ण स्वयं जो है एक मुनि जी हैं ऋषिकेश में हमेशा गाया करते हैं। मैं जब भी जाता हूँ तो मुझे ये वाली लाइन बड़ा टच करती है कि प्रेम के बस अर्जुन रथ हाक्यो, है ना, प्रेम के कारण से वो अर्जुन का रथ हाके। हालाँकि मैं जब भी देखता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि वो प्रेम कह लीजिए या ईश्वरत्व कह लीजिए या ईश्वर की ऐसी करुणा कह लीजिए या ईश्वर की प्लानिंग कह लीजिए या सुपरफिशियल मैनेजमेंट कह लीजिए या अल्टीमेट पॉलिटिकल क्या एस्पेक्ट देख लीजिए, जो भी देखिए दैट वाज ऑसम। आप देखिए, मैं तीन विषयों में, मैंने आपको बताया कि तीन विषयों में मैंने मास्टर डिग्री की है, तो तीन विषयों के आधार पर ही मैं चीजों को देख पाता हूँ, क्योंकि मेरे पास अभी ज्यादा चश्मे नहीं है, यानी ज्यादा विद्या नहीं है कि मैं बहुत सारी बातों को अलग-अलग तरीके से देख पाऊँ। लेकिन तीन विद्याओं के दृष्टिकोण से जब मैं देखता हूँ तो मुझे, मुझे जो है वो, वो थियरी जो पॉडस्कॉर्ब की थियरी है वो कहीं ना कहीं मैनेजमेंट में दिख जाती है, मैनेजमेंट के माध्यम से दिख जाती है, है ना। हेनरी पीटर्स की थियरी दिखने लग जाती है। यानी जब मैं साइंटिस्टों की बात करता हूँ, जितने भी मैनेजमेंट के साइंटिस्ट हैं लोग, है ना, उनका, उनका एस्पेक्ट देखना, देखना शुरू हो जाता है। जब भी मैं बात करता हूँ मार्क्स की, जब भी मैं बात करता हूँ किसी ऐसे पॉलिटिकल सिस्टम की, जब भी मैं बात करता हूँ स्टालिन जैसे लोगों की, जब भी मैं बात करता हूँ बेंथम की, जब भी मैं बात करता हूँ ऐसे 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 अमेरिकन पॉलिटिकल साइंटिस्ट की, तो मुझे दिखता है कि इन सारी चीजों में वो बातें तो है ही नहीं जो कृष्ण में थी। और गीता के उपदेश के दौरान तो वो जबरदस्त दिखता है। विदुर नीति भी आपको दिखेगी, आपको चाणक्य नीति भी दिखेगी, आपको, आपको शुक्र नीति भी दिखेगी, आपको बृहस्पति नीति सार भी दिखेगा। यानी जितने भी एंशिएंट पॉलिटिकल थॉट्स हैं वो भी आपको कहीं ना कहीं दिखना शुरू हो जाएगा। और जब मैं बात करता हूँ योग शास्त्र की, तो योग शास्त्र के भी परम तप आपको दिखते दिखते हुए चले जाएंगे। हालांकि श्री जो इस्कॉन वाले गुरुजी हैं, उन्होंने उन्होंने इसको तीन भागों में बांटा है, एक से सात, सात से लेके बारह और फिर तेरह से लेके अठारह, ऐसे तीन भागों में बांटा बांटा है, कर्म योग, ज्ञान योग और इस तरीके से तीन हिस्सों में गीता जी का संकलन किया है। तो लेकिन मेरा मानना यह है, थोड़ा सा मेरा मानना डिफर कर रहा है, और जिन बातों को मैं डिफर कर रहा हूँ, हो सकता है कि मेरी शैली उन लोगों से बहुत अलग हो, मैं बहुत ज्यादा कैमरा और लाइट्स वगैरह लगा के और बहुत माहौल बना के नहीं बता पा रहा हूँ गीता। लेकिन एक बात जो मैं ये जानता हूँ वो ये है कि गीता के अध्ययन को लेके आप जब भी गीता जी के अध्ययन को करेंगे तो आपके अंदर एक जबरदस्त ऊर्जा का संचार होगा। मैं जब भी ये वीडियो शूट करता हूँ तो उस, ये आप समझिए कि प्रतिदिन हमने लगातार कोशिश की है कि प्रतिदिन पांच से दस, दस से बारह हम लोग शूट करें श्लोक को। लेकिन इन तमाम कंडीशन के बावजूद, बहुत पैक्ड शेड्यूल होने के बावजूद तीस मिनट, तैंतीस मिनट, पैंतीस मिनट निकालने का समय रहता है और उसके उपरांत जो है मैं अध्ययन करके आपके समक्ष प्रस्तुत करता हूँ। कुछ श्लोक मैं अपने सामने लिखा हुआ रहता हूँ ताकि श्लोकों को पढ़ने में भ्रांति ना हो, गलतियां ना हो, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत गलतियां होती हैं जिसको मैं बाखूबी स्वीकार भी करता हूँ। और इन्हीं सारे माध्यमों से हम लोग आगे बढ़ते हुए धीरे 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 अपने आप को उत्कृष्ट बना लेंगे। यूट्यूब एक बड़ा अच्छा माध्यम है और इस माध्यम का प्रयोग हमें करते रहना चाहिए। इन्हीं सारी बातों के साथ बहुत बहुत आभार, धन्यवाद, नमस्कार।